नमस्कार दोस्तों, आज हम डिस्कस करेंगे storage class types and scope rules in C. तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे स्कोप रूल्स के साथ में। जब स्कोप रूल्स की बात करते हैं या वेरिएबल के स्कोप की बात करते हैं तो वहाँ दो टाइप के वेरिएबल्स होते हैं, Local Variables और Global Variables. तो आइए डिस्कस करते हैं उन्हें। सबसे पहले बात करते हैं Local Variables की। तो Local Variable जैसा कि इनके नाम से ही दृष्टिगोचर होता है कि लोकल अर्थात जिनका स्कोप या जिनका जो कंट्रोल है लोकल एरिया तक ही लिमिट रहता है। अर्थात जब भी हम लोकल की बात कर रहे हैं, हम किसी पर्टिकुलर फंक्शन की बात कर रहे हैं। तो यहाँ हम जो पहला डिफरेंस जब देखते हैं उसमें लिखा है कि किसी फंक्शन के अंदर डिक्लेयर किया जाता है तथा केवल फंक्शन के अंदर ही उसे यूज़ तथा एक्सेस किया जा सकता है। अगर हम उस फंक्शन के बाहर उसे एक्सेस करने की कोशिश करेंगे तो कंपाइलर एरर देगा। जबकि अगर Global Variable की बात की जाए तो इसे सभी फंक्शंस के बाहर, अर्थात जनरली हम क्या करते हैं, जैसे ही हमने हेडर फाइल्स यूज़ की, हेडर फाइल यूज़ करने के बाद में हम एक Global Variable को डिक्लेयर कर देते हैं। उसके पश्चात मेन मेथड या कोई और फंक्शंस है वो हम यूज़ करते हैं और उनमें हम उन वेरिएबल्स को यूज़ कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर जिन Global Variable की हम बात कर रहे हैं, अर्थात वह वेरिएबल जिसे सभी फंक्शंस के बाहर यूज़ किया गया है, या ये बोलना चाहिए कि हेडर फाइल के जस्ट बाद में जिसे डिक्लेयर किया गया है, उसका प्रयोग हम पूरे प्रोग्राम में कहीं भी कर सकते हैं, उसको कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। जो दूसरा डिफरेंस है कि जब फंक्शन अपना एग्जीक्यूशन स्टार्ट कर, Local Variable के केस में जब फंक्शन अपना एग्जीक्यूशन स्टार्ट करता है तब इन्हें क्रिएट किया जाता है तथा जैसे ही फंक्शन ख़त्म होता है इनका स्कोप भी वहीं समाप्त हो जाता है। लेकिन Global Variable के केस में प्रोग्राम एग्जीक्यूशन स्टार्ट होने के साथ ही इन Global Variable का क्रिएशन होता है तथा पूरा प्रोग्राम जब तक एग्जीक्यूट करता रहता है इनका स्कोप विद्यमान रहता है और जैसे ही प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन ख़त्म होगा Global Variable का जो स्कोप है वो भी समाप्त हो जाएगा। जो तीसरा डिफरेंस है कि ये जो वेरिएबल्स हैं वो प्रोग्राम के पूरे लाइफ टाइम के दौरान, तो जब मैं बात कर रहा हूँ Local Variable की, तो Local Variable के केस में ये Local Variable प्रोग्राम के पूरे लाइफ टाइम के दौरान अपना मान प्रिजर्व नहीं रखते हैं, केवल उस पर्टिकुलर फंक्शन जिसमें उसे डिफाइन या डिक्लेयर किया गया है सिर्फ उसी तक अपना लाइफ टाइम या उसकी वैल्यू जो है प्रिजर्व रखते हैं। जैसे ही वो उस फंक्शन से बाहर आते हैं उनका, उनकी जो वैल्यू है वो री इनिशलाइज हो जाएगी। लेकिन Global Variable के केस में कोई भी वेरिएबल जिसे हमने Global Variable के रूप में डिक्लेयर कर दिया है उसका जो लाइफ टाइम है उस प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के दौरान रहेगा तथा उसकी वैल्यू हमेशा प्रिजर्व्ड रहेगी। प्रिजर्व्ड अर्थात अगर मैंने कोई अपडेशन किया है तो अपडेशन भी उसमें रहेगा। और जब भी हम फंक्शन के अंदर जाएंगे तो वो री इनिशियलाइज नहीं होगा, बल्कि जो उसकी प्रीवियस वैल्यू थी उसी के आगे वो वैल्यूज़ लेगा या अपडेशन करेगा। जो चौथा डिफरेंस है वो है कि प्रोग्राम कंपोनेंट्स के टर्म्स में कि यदि हमने किसी वेरिएबल को लोकल डिक्लेयर किया है तो जो इसका प्रभाव है वो उस लोकल फंक्शन तक ही लिमिट रहेगा, इसीलिए उसकी जो बाइंडिंग है या उसका जो कह सकते हैं डिपेंडेंसीज है वो किसी और फंक्शन पे नहीं रहती है या वो किसी और फंक्शंस को प्रभावित नहीं करता है, और इसीलिए कपलिंग या कॉम्प्लेक्सिटी भी लोकल वेरिएबल के केस में कम रहती है। जबकि ग्लोबल वेरिएबल जो होते हैं उनका प्रभाव पूरे प्रोग्राम के ऊपर रहता है और उन्हें पूरे प्रोग्राम में कहीं भी कैसे भी यूज़ किया जा सकता है। अतः उनकी जो डिपेंडेंसी है, यह बोलना चाहिए पूरे प्रोग्राम में जो है उनकी डिपेंडेंसी बढ़ जाती है और इसी कारण कपलिंग और कॉम्प्लेक्सिटी भी बढ़ जाती है। तो आइए अब हम Storage Class में इन लोकल और ग्लोबल वेरिएबल को कैसे यूज़ किया जाता है वो देखते हैं, या Storage Classes का इन लोकल और ग्लोबल वेरिएबल पे फ़र्क कैसे पड़ता है वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं Storage Class से। Storage Class क्या होती हैं? मेनली इन Storage Class हम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये यह डिसाइड करती है कि जो भी वेरिएबल हमने क्रिएट किया है वो वेरिएबल कहाँ स्टोर होगा, वो मेमोरी में स्टोर होगा, वो सीपीयू में स्टोर होगा या रजिस्टर में स्टोर होगा, और इसी के आधार पे कहीं ना कहीं इनका नामकरण भी किया जाता है। अब जो Storage Class है वो किसी भी वेरिएबल के स्कोप को तथा उसके लाइफ टाइम को भी निर्धारित करती है कि कोई भी वेरिएबल है कहाँ एक्सेस हो सकता है और कितने समय तक एक्सेस हो सकता है। सामान्यतया Storage Classes चार प्रकार की होती हैं। सबसे पहले है automatic Storage Class, सेकंड है external Storage Class, third one register Storage Class and the fourth one is static Storage Class. तो अब हम इन चारों Storage Class को वन बाय वन डिस्कस करते हैं और एग्जाम्पल के द्वारा इनका अंतर भी समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं automatic Storage Class के साथ। यहाँ जैसा कि इसके नाम से ही विदित है ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक अर्थात जिनको आपको ऑटो डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है। एक्चुअल में हम चाहें तो इसमें आगे हम जब भी वेरिएबल के आगे ऑटो लगाएंगे तो वो ऑटो वेरिएबल ही होगा, और अगर हमने कोई भी नाम कुछ भी नहीं दिया है, उसके आगे कोई कीवर्ड यूज़ नहीं किया है, तो भी वो वेरिएबल ऑटोमेटिकली ऑटो टाइप के ही कहलाएंगे। ये सामान्य नॉर्मल वेरिएबल्स जो हैं उन्हीं की तरह होते हैं और इनका स्कोप लोकल होता है। लोकल होने का तात्पर्य कि जिस फंक्शन में इन्हें डिक्लेयर किया गया है केवल उसी फंक्शन तक इनकी, इनका स्कोप रहेगा तथा जैसे ही वो फंक्शन से बाहर आएंगे या फंक्शन से बाहर हम इनको यूज़ करना चाहेंगे उनका स्कोप ख़त्म हो जाएगा और कंपाइलर हमें एरर देगा। इनकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू गार्बेज वैल्यू होती है। गार्बेज अर्थात वो अनडिटरमाइंड होती है, जिसका कोई निर्धारण नहीं किया जा सकता, कुछ भी वैल्यू आ सकती है। लेकिन सामान्यतया जब हम बात करें ऑटोमेटिक Storage Class के वेरिएबल्स की, तो उसमें स्टोरेज के लिए मेमोरी में स्टैक का प्रयोग किया जाता है और स्टैक के जो पेजेस होते हैं उनके उनमें जो वैल्यूज़ हैं वो जीरो से ऑटोमेटिकली स्टार्ट होती है, इसलिए कई बार गार्बेज के रूप में ये जीरो भी प्रिंट कर सकता है। इसका सिंटैक्स है जैसा कि यहाँ दिखाया गया है कि हम सबसे पहले ऑटो कीवर्ड का यूज़ करेंगे, उसके बाद डेटा टाइप बताएंगे और फिर उस वेरिएबल का नेम देंगे, या सिंपली हम डेटा टाइप और वेरिएबल भी दे सकते हैं। ऑटो को लिखना या ना लिखना ऐच्छिक है, ऑप्शनल है, आवश्यक नहीं है। तो यहाँ नीचे एग्जाम्पल दिया है, उस एग्जाम्पल में हम देख सकते हैं कि हमने एक वेरिएबल लिया है इंटीजर टाइप का ए और उसके आगे हमने ऑटो लगा दिया है। उसमें हम ऑटो ना लगाएं तो भी वो इक्वली वर्क करेगा। अब हम इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। तो यहाँ हमने एक बहुत ही सामान्य एग्जाम्पल लिया है जिसमें हमने एक वेरिएबल ए लिया है तथा दूसरा वेरिएबल बी लिया है। ए को हमने इनिशियलाइज नहीं किया है जबकि बी को हमने वैल्यू फाइव से इनिशियलाइज किया है। यहाँ देखिए ए के आगे मैंने कोई मान नहीं दिया है जबकि बी के आगे मैंने मान दिया है पाँच। अब अगर मैं प्रिंटफ के थ्रू ए और बी का मान प्रिंट करवाता हूँ तो आप देखेंगे कि ए का जो मान है वो ज़ीरो प्रिंट हुआ है, लेकिन वो ज़ीरो एक गार्बेज वैल्यू है। ज़रूरी नहीं है कि वो ज़ीरो हो, कुछ अन्य अवसरों पर वो कुछ अन्य वैल्यू भी प्रिंट हो सकती है। ये देखिए यहाँ value of A is zero, जो डिफ़ॉल्ट इनिशियलाइज्ड गार्बेज वैल्यू है, ये डिफ़ॉल्ट इनिशियलाइज्ड वैल्यू नहीं बल्कि डिफ़ॉल्ट इनिशियलाइज्ड गार्बेज वैल्यू है, वो कोई और वैल्यू भी ले सकता था। इसी प्रकार जब वैल्यू ऑफ बी की हम बात करते हैं, वो वैल्यू ऑफ बी जब प्रिंट करवाएंगे तो वो क्या प्रिंट होगी, जो कि ऊपर बी का हमने मान दिया अर्थात पाँच प्रिंट होगी। अब हम नेक्स्ट Storage Class की बात करते हैं, that is external storage class. External storage class में के वेरिएबल्स को डिक्लेयर करने के लिए हम उस वेरिएबल के नाम के साथ में एक्सटर्न का यूज़ करते हैं। कैसे करते हैं वो हम आगे प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। यहाँ जो भी वेरिएबल्स हमने External Storage Class के हैं उन वेरिएबल का स्कोप हमेशा ग्लोबल होता है और ग्लोबल वेरिएबल होने के कारण ही इनका इस्तेमाल प्रोग्राम में एक्सटर्न कीवर्ड के साथ अगर यूज़ किया जाए तो कहीं भी किया जा सकता है। अर्थात इनकी जो, इनका जो लाइफ टाइम या इनका जो स्कोप है या इनकी जो विजिबिलिटी है वो एक फंक्शन तक लिमिटेड नहीं होती है। इसको यदि हम किसी भी फंक्शन में यूज़ करना चाहते हैं या प्रोग्राम में कहीं भी यूज़ करना चाहते हैं तो वहाँ हम सिंपली उस कीवर्ड के सॉरी उस वेरिएबल के नाम के साथ में आगे हम एक्सटर्न डेटा टाइप और वेरिएबल नाम दे देंगे, जैसा कि यहाँ पे इसके सिंटैक्स में भी लिखा गया है। देखिए extern data type variable name, जैसे एक्सटर्न इंट ए। एक और चीज़ जो ध्यान देनी है कि इनकी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू होती है वो सदैव ज़ीरो होती है। अब हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं। यहाँ देखिए इस एग्जाम्पल में मैंने Simply hash include S T D I O dot H जो हेडर फाइल है उसके जस्ट बाद में एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है int num equals to five. जैसा कि मैंने कहा था कि ये किसी भी जो ग्लोबल Variables होते हैं किसी भी फंक्शन के बाहर यूज़ किए जाते हैं, तो ये ना तो हमने सॉरी डिक्लेयर किए जाते हैं, तो ना तो हमने इसको मेन फंक्शन में डिक्लेयर किया और ना ही हमने इसको फंक्शन मेथड फंक्शन में यूज़ किया है। सिंपली हम क्या कर रहे हैं, इसको दोनों फंक्शंस के हम बाहर यूज़ कर रहे हैं। अब जब भी हमें इसे यूज़ करना होगा प्रोग्राम में तो हम एक साथ में एक्सटर्न कीवर्ड का यूज़ कर देंगे और तब हम इसे यूज़ करेंगे या री डिक्लेयर करेंगे। तो यहाँ देखते हैं हम प्रोग्राम में एक फंक्शन है हमारे पास मेन फंक्शन जो कि यहाँ दिया गया है, ये देखिए, और दूसरा जो फंक्शन है वो है हमारा F U N C function. अब यहाँ जब मैं मेन मेथड की बात कर रहा हूँ और मेन मेथड में अगर मैं इस वेरिएबल को एक्सेस करना चाहता हूँ तो उससे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, उसको मैं एक्सटर्न टाइप से डिक्लेयर करूँगा उस फंक्शन की बॉडी के अंदर और तब मैं इसको यूज़ करूँगा। यहाँ मैंने इसको डिक्लेयर किया है लेकिन साथ में एक्सटर्न कीवर्ड भी यूज़ किया है, ये चीज़ आप ध्यान रखिए। इसके बाद में मैंने जब इसकी वैल्यू प्रिंट करवाई तो क्या वैल्यू प्रिंट करेगा, जो कि इस ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू थी अर्थात फाइव। तो यहाँ इस केस में क्या प्रिंट होगा, फाइव। अब यदि मैं वॉइड फंक्शन वाले मेथड की बात करता हूँ जिसको भी मैंने यहाँ कॉल किया है, आप देखिए जैसे ही कॉल करूँगा फंक्शन का कंट्रोल यहाँ जाएगा, यहाँ जाते ही void function extern int num print of value of num. अब ये क्या है, अगर मैं डायरेक्ट नम प्रिंट करवाता तो कुछ वैल्यू और आ सकती थी, लेकिन यहाँ क्योंकि मैंने इसके आगे एक्सटर्न कीवर्ड का यूज़ कर दिया है नम के साथ में, अर्थात ये कौन से वेरिएबल को एक्सेस करेगा, इस वाले वेरिएबल को जो यहाँ मैंने डिक्लेयर किया था। तो यहाँ वैल्यू क्या आ जाएगी इसकी, फाइव आ जाएगी। तो आप इस प्रोग्राम में देख सकते हैं कि value of num is five in both the cases. यहाँ पर भी, इस केस में भी, इस केस में भी इसकी वैल्यू फाइव है और इस केस में भी इसकी वैल्यू फाइव है। अब हम तीसरी Storage Class की बात करते हैं, that is register storage class. Register storage class भी अगर हम बात करें ऑटो Storage Class की तरह ही होती है। जो मेन डिफरेंस होता है वो होता है कि ये स्टोर कहाँ होती हैं। जैसा कि हमें पता है कि ऑटो जो ऑटोमेटिक Storage Class थी उसके वेरिएबल मेमोरी में स्टैक के रूप में स्टैक के अंदर स्टोर्ड होते हैं, जबकि रजिस्टर के केस में ये बाय डिफ़ॉल्ट एक रजिस्टर में स्टोर किए जाते हैं और इसी कारण इनका कोई मेमोरी एड्रेस भी प्रिंट नहीं किया जा सकता। और यदि जिस रजिस्टर में हम स्टोर कर रहे हैं उनकी मेमोरी फुल हो जाती है तो इनको रजिस्टर में स्टोर होने के बाद में सीपीयू में भी स्टोर किया जा सकता है। लेकिन सीपीयू में कब स्टोर होंगे, जब रजिस्टर की मेमोरी फुलफिल हो जाती है या उसमें जगह नहीं बचती है। यहाँ जो चीज़ हमें ध्यान देनी है कि Register Storage Class के अंदर रजिस्टर कीवर्ड का प्रयोग किया जाता है। इसके जो Variables हैं ऑटोमेटिक Variables की तरह ही या ऑटोमेटिक Storage Class की तरह इनका जो स्कोप है वो भी लोकल होता है।
और लोकल होने के कारण जिस फंक्शन में हम इसका यूज़ कर रहे हैं उसी फंक्शन में इसको डिक्लेयर या इनिशियलाइज, जिसमें इसको डिक्लेयर या इनिशियलाइज किया गया है वहीं यूज़ किया जा सकता है, और जैसे ही हम उसे फंक्शन के बाहर यूज़ करना चाहेंगे वो यूज़ नहीं किए जा सकेंगे। अर्थात उसका स्कोप या उसकी विजिबिलिटी या लाइफ टाइम क्या होगा, उस पर्टिकुलर फंक्शन तक ही होगी जिसमें इसको डिक्लेयर या इनिशियलाइज किया गया है। ये चीज़ मैंने पहले ही डिस्कस की थी कि Register Storage Variable जो होते हैं वो रजिस्टर में स्टोर होते हैं, और जब इनकी जो मेमोरी होती है लिमिटेड होती है, अगर रजिस्टर की मेमोरी भी खत्म हो जाए तो ये सीपीयू पर स्टोर होते हैं। और क्योंकि ये Register Variables या सीपीयू में होते हैं, अतः इनकी कोई, इनका कोई मेमोरी एड्रेस नहीं होता है, क्योंकि मेमोरी एड्रेस किसका होता है, मेमोरी का होता है। जैसे कि ऑटोमेटिक वेरिएबल की हमने जब बात की थी, उनके द्वारा जो वैल्यू स्टोर की जाती है वो जो डिफ़ॉल्ट इनिशियलाइज्ड वैल्यू होती है वो गार्बेज होती है। उसी प्रकार Register Storage Class के जो वेरिएबल है उनकी भी जो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है वो गार्बेज होती है। अब इनके सिंटैक्स की बात करते हैं। इनको सिंटैक्स क्या है, Register डेटा टाइप वेरिएबल, अर्थात जो डेटा टाइप है उसके नाम के आगे, सॉरी डेटा टाइप और वेरिएबल के साथ साथ उसके आगे हम एक Register कीवर्ड एक्स्ट्रा यूज़ कर देंगे, जैसा कि यहाँ एग्जाम्पल में दिखाया है। तो इसको भी अब हम एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ इस एग्जाम्पल के अंदर हमने दो फंक्शंस लिए हैं, एक फंक्शन है एफ यू एन सी और दूसरा फंक्शन है मेन फंक्शन। तो सबसे पहले जैसे कि हमें पता है प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन मेन फंक्शन से स्टार्ट होता है। यहाँ जो वेरिएबल हमारा है वो है नम, जिसको हमने वैल्यू दी है, इनिशियलाइज इनिशियल वैल्यू दी है फाइव, और उसका टाइप हमने क्या बताया है, रजिस्टर। क्लियर है। अब यदि मैं यहाँ इसकी वैल्यू प्रिंट करवाऊंगा तो वैल्यू क्या देगा, फाइव। ओके, अब मैं वैल्यू प्रिंट ये करवाने के बाद में इस फंक्शन एफ यू एन सी को कॉल कर रहा हूँ। जैसे इस एफ यू एन सी को कॉल करूँगा प्रोग्राम का कंट्रोल इस जगह आ जाएगा। इस जगह आने पर जब हम इन नम की बात करेंगे, अर्थात इस नम की बात, ये नम क्या होगा, उस नम से अलग होगा, क्योंकि इसका जो स्कोप था, यहाँ जिस इस नम की हमने बात की है, इस नम का स्कोप कहाँ तक था, केवल इस मेन फंक्शन तक ही था, यहीं तक था। जैसे इस फंक्शन से बाहर आए इसका स्कोप या विजिबिलिटी खत्म हो गई है। तो यहाँ ये क्या होगा, इंट नम जब हम यूज़ करेंगे तो ये नम एक अलग वेरिएबल की तरह वर्क करेगा और ये क्या करेगा, बाय डिफ़ॉल्ट एक गार्बेज वैल्यू लेगा अगर मैंने इसे यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ हम देखते हैं क्या वैल्यूज़ प्रिंट होती है। ये देखिए वैल्यू ऑफ नम, जो कि ये वाला केस था, यहाँ वैल्यू फाइव आई है, और इस सेकेंड केस के अंदर क्या लिया है इसने, गार्बेज वैल्यू के रूप में जो भी हमने वैल्यू इसको दिए, जैसे three two seven five one, ये वैल्यू ये ले रहा है। ओके, अब नेक्स्ट हमारा जो है वो है Static storage class variable. Static storage class variables के केस में हमें सिंपली जो भी हमने वेरिएबल यूज़ किए हैं उसके डेटा टाइप और वेरिएबल के नाम के साथ साथ स्टैटिक कीवर्ड का यूज़ भी करना होगा। ये स्टैटिक जो वेरिएबल्स होते हैं वो या Static Storage Class के जो वेरिएबल्स होते हैं उनका स्कोप Local या ग्लोबल दोनों हो सकता है और इनकी डिफ़ॉल्ट वैल्यू ज़ीरो होती है। अर्थात अगर आप इसे इनिशियलाइज़ करना भूल गए हैं, आपने इनिशियलाइज़ नहीं किया है, तो बाय डिफ़ॉल्ट ये जो इनिशियल वैल्यू लेगा वो शून्य लेगा। Static Local Variables की वैल्यू कंट्रोल के बाहर जाने के बाद भी प्रिजर्व्ड रहती है। जो डिफरेंस है सामान्य Local वेरिएबल से Static Local वेरिएबल का वो क्या है कि सामान्य जो Local Variables हैं या ऑटो या ऑटो वेरिएबल्स की बात करते हैं या Register Variables की बात करते हैं, उसमें दोनों वेरिएबल Local थे, लेकिन जो उस उन केसेस में क्या हो रहा था कि उनकी वैल्यू जो प्रिजर्व्ड नहीं रह रही थी, लेकिन यहाँ जो Static Local वेरिएबल हैं उनकी वैल्यू प्रिजर्व्ड रहती है। अर्थात हम अगर उस फंक्शन के बाहर, जिस फंक्शन में उन्हें डिक्लेयर किया है उसके बाहर भी जाएं तो वैल्यू प्रिजर्व्ड रहेगी और आगे के फंक्शन में जो अपडेटेड या मॉडिफाइड वैल्यू है उसे यूज़ किया जा सकेगा। यहाँ लिखा गया है जैसा कि स्टैटिक जो वेरिएबल है उनकी वैल्यू सिर्फ एक ही बार इनिशियलाइज होती है, और अगर हम सामान्य टर्म्स में बात करें तो इनको हम कह सकते हैं कि सामान्य जो ग्लोबल वेरिएबल हैं उन्हीं की तरह वर्क करते हैं। यहाँ पर हमने एक एग्जांपल में इसको लिखा है, इसका सिंटैक्स समझाया है कि स्टैटिक हमने कीवर्ड यूज़ किया, फिर डेटा टाइप है और फिर वेरिएबल का नेम है जो कि ए है हमारे इस केस में। अब हम नेक्स्ट चलते हैं एग्जाम्पल की तरफ। पहले हम समझते हैं कि अगर मैंने कोई वेरिएबल है उसको स्टैटिक डिक्लेयर नहीं किया है तो क्या फ़र्क होगा, जब मैंने उसे स्टैटिक डिक्लेयर कर दिया है तो क्या फ़र्क होगा। तो पहले हम एक सामान्य एग्जाम्पल ले रहे हैं जिसमें हमने स्टैटिक का प्रयोग नहीं किया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि जो फंक्शंस हैं, यहाँ पर भी हमने दो फंक्शंस यूज़ किए हैं। पहला फंक्शन मेन फंक्शन है, यानी ये वाला फंक्शन, और जो दूसरा फंक्शन है वो वॉइड वाला, वॉइड फंक वाला फंक्शन है। ठीक है, तो हम इसको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। यहाँ जब हम आई की वैल्यू ले रहे हैं तो आई को इनिशियलाइज किया है ज़ीरो से लेकर टेन तक। जब मैं प्रिंट एफ करवा रहा हूँ तो वहाँ मैंने स्लैश लिया है ताकि हर बार नई वैल्यू प्रिंट हो। अब मैं फंक्शन को जो कॉल कर रहा हूँ वो फंक्शन मेरा है एफ यू एन सी. अभी तक हमने कोई चीज़ प्रिंट नहीं करवाई है, सिर्फ एक टैब प्रिंट करवाया है। तो मैं सबसे पहले यहाँ इस फंक्शन पे जाता हूँ। जैसे मैंने इस एफ यू एन सी function को कॉल किया, मेरा प्रोग्राम का कंट्रोल इस particular function void F U N C पर चला जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले क्या हो रहा है, int num equals to one है, अर्थात जो वेरिएबल num एन यू एम था उसको हमने इनिशियल वैल्यू वन दी है। अब ये वैल्यू क्या होगी, प्रिंट होगी जब मैं प्रिंट एफ में जाऊंगा। तो यहाँ print F percent D num, यहाँ ऐसा होते ही क्या होगा, यहाँ नम में वन प्रिंट हो जाएगा। और इसके बाद में जब नम प्लस प्लस की बात करूँगा तो इस नम प्लस प्लस के थ्रू नम की वैल्यू क्या हो जानी चाहिए थी, टू हो जानी चाहिए थी। लेकिन हम देखते हैं कि क्या वो वैल्यू अपडेट हुई है। अब ऐसा होने के बाद में क्या होगा, मैं पुनः मेरे लूप में जाऊँगा। ये तो आई बराबर जीरो के लिए था, अब आई बराबर वन के लिए अगर मैं जाता हूँ तो आई बराबर वन के लिए क्या होगा, पुनः मैं इस फंक्शन को कॉल करूँगा।
पुनः इस फंक्शन को मैंने कॉल किया, यहाँ गया कंट्रोल, यहाँ अब मेरा ये री इनिशियलाइज हो रहा है int num equals to one, ठीक है। तो यहाँ जो नम की वैल्यू थी वो बार बार इनिशियलाइज हो रही है वन से। पुनः हम यहाँ क्या करेंगे, प्रिंट एफ में यूज़ करेंगे तो यहाँ क्या होगा, वन आएगा। नम प्लस प्लस के थ्रू टू हो जानी चाहिए, लेकिन जब मैं दोबारा फंक्शन को कॉल करूँगा तो ये दोबारा री इनिशियलाइज। तो इस प्रकार हम जितनी बार भी प्रिंट करेंगे ये हर बार वन वन ही प्रिंट करेगा, जैसा कि हम इस एग्जाम्पल में देख पा रहे हैं। ओके, ये दस बार वन वन प्रिंट करेगा। अब अगर मैंने स्टैटिक कीवर्ड का यूज़ कर दिया है तो क्या होगा, let us check. ये देखिए सेम फंक्शन है, सेम तरीके से, लेकिन यहाँ जब मैं इसको री इनिशियलाइज कर रहा हूँ तो यहाँ मैंने इसके साथ में स्टैटिक कीवर्ड का यूज़ कर दिया है और कोई चेंजेस नहीं है पिछले प्रोग्राम से। तो इसको स्टैटिक करते ही क्या होगा, जब मैं इसको प्रिंट करवाऊंगा इस फंक्शन कॉल के थ्रू, फंक्शन का कंट्रोल यहाँ आएगा, इसकी वैल्यू वन होगी, जो वहाँ यहाँ वन प्रिंट करेगी तो सबसे पहले वन प्रिंट हो गया। अब जैसे ही नम प्लस प्लस होगा ये वैल्यू क्या हो गई, टू हो गई। अब जब मैं दोबारा इस फंक्शन कॉल पे जाऊँगा और दोबारा इसको कॉल करूँगा आई बराबर वन के लिए, तो क्या होगा, प्रोग्राम का कंट्रोल यहाँ आएगा, लेकिन यहाँ ये री इनिशियलाइज नहीं होगा। ओके, ये क्या लेगा, अपडेटेड वैल्यू लेगा। तो यहाँ नम वन की जगह क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। और जब मैं प्रिंट करवाऊंगा तो यहाँ वन की जगह टू प्रिंट होगा। ओके, अब नम प्लस प्लस के कारण ये वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। इसी प्रकार ये चलते चलते one two three four five six और टेन तक प्रिंट हो जाएगा। क्लियर है सबको ये? तो यहाँ क्या हुआ, जो स्टैटिक वेरिएबल था जिसको हमने स्टैटिक बना दिया है उसको री इनिशियलाइज नहीं किया जाएगा, बल्कि क्या होगा, वैल्यू प्रिजर्व्ड रहेगी और जो अपडेटेड वैल्यू है वो प्रिंट होती रहेगी। यहाँ इसका स्कोप क्या था, लोकल था। लोकल क्यों था, क्योंकि ये सिर्फ वॉइड फंक्शन के अंदर ही यूज़ हो रहा है। अब हम ग्लोबल स्टैटिक वेरिएबल की बात करते हैं। ग्लोबल स्टैटिक वेरिएबल क्या है या कैसे वर्क करता है, तो आइए नेक्स्ट प्रोग्राम लेते हैं। ये हमने इसका आउटपुट दिखा दिया है। ये है next global static variable. Global static variable simply nothing but हमने किसी भी फंक्शन से पहले एक वेरिएबल को स्टैटिक डिक्लेयर कर दिया है। किसी पर्टिकुलर फंक्शन में यूज़ करने के बजाय उसको ये कह सकते हैं सभी फंक्शंस के बाहर मैंने यूज़ किया है। ये देखिए जैसा कि यहाँ किया गया है। इसको ना तो मैंने मेन फंक्शन में इनिशियलाइज़ किया और ना मैंने इसको फंक फंक्शन के अंदर इनिशियलाइज़ किया। इसको मैंने कहाँ इनिशियलाइज़ किया है, सभी दोनों फंक्शंस के बाहर। क्लियर है? अब इसको समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ सबसे पहले मैंने क्या किया, मेन मेथड में गया। मेन मेथड में मैंने num equals to num plus one लिखा, लेकिन यहाँ चीज़ ध्यान दीजिए मैंने स्टैटिक वर्ड का यूज़ नहीं किया जब इंट आई या इंट नम की बात कर रहा हूँ। ये मैंने एक बार डिक्लेयर किया, अब जब मैं यहाँ यूज़ कर रहा हूँ num equals to num plus one के कारण क्या हो जाएगी, इसकी वैल्यू वन थी, वो वैल्यू सॉरी जो वैल्यू वन थी वो वैल्यू क्या हो जाएगी, नम प्लस वन के कारण टू हो जाएगी। ओके, अब अगर मैं यहाँ पे फंक्शन को फॉर लूप में जाता हूँ, टैब देता हूँ, टैब के बाद में इस फंक्शन के थ्रू प्रोग्राम का कंट्रोल यहाँ ट्रांसफ़र करता हूँ। अब मैं अगर प्रिंट करवाने की कोशिश करूँगा वॉइड फंक्शन के थ्रू, तो यहाँ क्या वैल्यू प्रिंट होगी, जो ये टू है ये वाली वैल्यू, क्योंकि ये क्या है, एक ग्लोबल वेरिएबल था और ग्लोबल वेरिएबल की वैल्यू यहाँ अपडेट भी हुई थी। तो अब ये यहाँ प्रिंट क्या करेगा, टू इनिशियली प्रिंट करेगा। अब नम प्लस प्लस के कारण वैल्यू क्या हो गई, थ्री हो गई, और ये अपडेशन कहाँ जाएगा, इस जगह भी जाएगा। ओके, अब जब मैं फंक्शन कॉल करूँगा तो क्या होगा, यहाँ जब प्रिंट करूँगा तो ये वैल्यू कितनी हो गई, यहाँ पे थ्री प्रिंट करेगा, ये थ्री प्रिंट कर दिया और यहाँ वैल्यू अपडेट हो गई फोर। अब ये फोर अपडेटेड वैल्यू यहाँ जाएगी, यहाँ से वापस ये फंक्शन के थ्रू इस जगह आएगा, यहाँ आके प्रिंट क्या करेगा, फोर, और इस अपडेशन के कारण नम प्लस प्लस के कारण वैल्यू फाइव हो जाएगी। तो इस प्रकार हम देखेंगे ये two three four five six seven eight nine ten and so on print करता रहेगा। देख सकते हैं टू से लेकर इलेवन तक इसने आउटपुट के अंदर प्रिंट किया है। ठीक है, तो इस प्रकार आप शायद ग्लोबल स्टैटिक और लोकल स्टैटिक वेरिएबल का अंतर भी समझ पाए होंगे। अब हम एक बार लेक्चर का समापन से पहले पुनः इनका कंपैरिजन देख लेते हैं। जो चारों Storage Classes थी, तो यहाँ चार Storage Classes कौन-कौन सी थी, ऑटो थी, एक्सटर्न थी, ऑटो, एक्सटर्न, Register और स्टैटिक। ठीक है, अब ऑटो के केस में जो स्टोरेज लोकेशन क्या होती है, मेमोरी होती है, लेकिन मेमोरी में भी स्टैक के रूप में मेमोरी एलोकेट होती है, और स्टैक के अंदर जो भी Variables हैं उन Variables की जो इनिशियल वैल्यू होगी वो क्या होगी, गार्बेज वैल्यू होगी। इनकी विजिबिलिटी क्या होगी, क्योंकि ये लोकल वेरिएबल होते हैं तो इनकी विजिबिलिटी भी लोकल होगी या इनका स्कोप भी लोकल होगा, और इनका लाइफ टाइम क्या होगा, एंड ऑफ ब्लॉक। कौन सा ब्लॉक, उस फंक्शन का ब्लॉक जिसके अंदर उसको डिक्लेयर किया गया है। अगर मैं एक्सटर्न कीवर्ड की बात करता हूँ या Extern Storage Classes की बात करता हूँ तो External Storage Class के केस में कीवर्ड कौन सा यूज होगा, एक्सटर्न, और इनकी मेमोरी लोकेशन क्या होगी, कहाँ स्टोर हो गए, मेमोरी के अंदर। इनकी डिफ़ॉल्ट इनिशियल वैल्यू ज़ीरो होगी और इनका जो स्कोप है या जो इनकी विजिबिलिटी है वो ग्लोबल होगी। इनका लाइफ टाइम क्या होगा, जब तक हम प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते रहेंगे या प्रोग्राम जब तक एग्जीक्यूट हो रहा है तब तक इसका लाइफ टाइम रहेगा। अर्थात सिंपल वर्ड्स में मैं ये कह सकता हूँ कि थ्रू आउट द प्रोग्राम या पूरे प्रोग्राम में वो जिंदा रहेंगे या उनका लाइफ टाइम रहेगा। नेक्स्ट है Register वेरिएबल या Register Storage Class variable. तो इसके केस में कीवर्ड कौन सा यूज होगा, Register। यहाँ जो स्टोरेज लोकेशन है वो क्या होती है, बाय डिफ़ॉल्ट Register होती है, इसी के कारण इसका नाम Register पड़ा है। लेकिन अगर Register में स्पेस नहीं बचा या Register फुलफिल हो गए तो Register में भरने के बाद में वो कहाँ भरे जाएंगे, सीपीयू के अंदर आएंगे।
इसके पश्चात जो नेक्स्ट चीज़ है वो है डिफ़ॉल्ट इनिशियल वैल्यू। तो रजिस्टर जो वेरिएबल है उनकी गार्बेज वैल्यू और उनकी जो इनिशियल वैल्यू है वो गार्बेज वैल्यू होती है। विजिबिलिटी या स्कोप की अगर बात करें तो इनका जो स्कोप है या जो विजिबिलिटी है उस पर्टिकुलर फंक्शन जिसके अंदर उन्हें डिक्लेयर किया गया है या इनिशियलाइज किया गया है वहीं तक रहेगी, उसके बाहर आते ही इनके, इनका स्कोप खत्म हो जाएगा और इनका जो लाइफ टाइम है वो भी उस पर्टिकुलर ब्लॉक तक ही रहेगा। स्टैटिक वेरिएबल हैं, उनका जो स्टोरेज लोकेशन है वो मेमोरी होती है, मेमोरी में स्टोर होते हैं। इनकी डिफ़ॉल्ट इनिशियल वैल्यू ज़ीरो होती है। विजिबिलिटी इनकी लोकल या ग्लोबल हो सकती है, वो डिपेंड किस पे करता है कि हमने लोकल स्टैटिक वेरिएबल यूज़ किया है या मतलब उसको लोकली किसी फंक्शन में यूज़ किया गया किया है या सभी फंक्शन से बाहर यूज़ किया गया है। लेकिन एक चीज़ जो ध्यान देने योग्य है कि इनकी वैल्यू प्रिजर्व्ड रहेगी। इनकी वैल्यू चाहे वो लोकल स्टैटिक वेरिएबल हो या ग्लोबल स्टैटिक वेरिएबल हो, दोनों ही केसेस में इन वेरिएबल की जो वैल्यू है वो अपडेट होती रहेगी, री इनिशियलाइज नहीं होगी, केवल एक ही बार इनिशियलाइज होगी। लाइफ टाइम की अगर मैं बात करूं तो इनका लाइफ टाइम क्या होगा, जो डिफरेंट फंक्शंस कॉल्स हैं उनके बीच में इनका लाइफ टाइम रहेगा, अर्थात इनकी जो वैल्यू है वो प्रिजर्व रहेगी पूरे प्रोग्राम के दौरान। तो आशा है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा, आप चारों जो Storage Classes हैं उनको समझ पाए होंगे और जो वेरिएबल है उनका जो स्कोप है उन स्कोप उस स्कोप को भी समझ पाए होंगे कि लोकल वेरिएबल का स्कोप कहाँ तक है या ग्लोबल वेरिएबल का स्कोप कहाँ तक है और उनसे संबद्ध जो नियम हैं वो नियम क्या हैं। इस लेक्चर को ध्यान से सुनने के लिए धन्यवाद। Thank you. इस कोटेशन का भी ध्यान दें और दिन प्रतिदिन मेहनत करते रहें। धन्यवाद।